Umesh Pal की पत्नी जया पाल ने मंगलवार को एक पोस्टर जारी कर अपने पति और बसपा विधायक राजू पाल के हत्यारों के खात्मे के लिए यूपी के cm yogi आदित्यनाथ का आभार जताया। बता दें, cm yogi मंगलवार को निकाय चुनाव के प्रचार के लिए प्रयागराज पहुंचे थे। इस दौरान वहां कुछ लोग पोस्टर लेकर पहुंचे। इसमें लिखा था, Umesh Pal के हत्यारों को मिट्टी में मिलाने के लिए धन्यवाद। वहीं आपको बता दें, जया पाल द्वारा जारी पोस्टर में cm yogi के अलावा BJP विधायक सिद्धार्थनाथ सिंह की फोटो थी। इस पोस्टर में Umesh Pal, जया पाल और राजू पाल की भी फोटो लगाई गई थी। पोस्टर में लिखा था, बुलडोजर बाबा जिंदाबाद, सिद्धार्थनाथ सिंह जिंदाबाद। इतना ही नहीं, जया पाल के नाम का एक पोस्टर Social मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। इसमें जया पाल द्वारा स्थानीय निकाय चुनाव में BJP को समर्थन देने की अपील की गई है। इस पोस्टर में लिखा है, योगी जी ने जो कहा था उन्होंने कर दिखाया, उन्होंने माफियाओं को मिट्टी में मिला दिया। Umesh Pal की पत्नी जया पाल ने इस वायरल पोस्टर को लेकर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि नगर निकाय चुनाव में जहां-जहां BJP प्रत्याशी लड़ रहे हैं, उन सभी प्रत्याशियों के सामने कमल के बटन को दबाते हुए उन्हें विजयी बनाए, जिससे बाबा जी की सरकार फिर से बन सके। इससे समाज में माफियागिरी खत्म होगी। बता दें, 4 फरवरी को प्रयागराज की सड़कों पर दिनदहाड़े Umesh Pal और उसके दो गनर्स की हत्या कर दी गई थी। Umesh Pal 19 साल पहले हुए राजू पाल हत्याकांड का मुख्य गवाह थे। इस केस में अतीक और अशरफ मुख्य आरोपी थे। Umesh Pal की पत्नी ने अतीक, अशरफ, शाइस्ता समेत 9 लोगों पर मामला दर्ज कराया था। पुलिस ने हत्याकांड में शामिल शूटरों की पहचान असद, अरमान, गुलाम, गुड्डू मुस्लिम और साबिर के तौर पर की थी। 27 फरवरी को यूपी पुलिस ने हत्याकांड में शूटरों द्वारा इस्तेमाल क्रेटा कार चलाने वाले अरबाज को ढेर कर दिया था। यह कार अरबाज के घर के बाहर मिली थी। इसके बाद 6 मार्च को पुलिस ने Umesh Pal पर पहली गोली चलाने वाले शूटर विजय कुमार उर्फ उस्मान चौधरी का एनकाउंटर किया था। वहीं 13 अप्रैल को यूपी एसटीएफ ने झांसी में असद और गुलाम मोहम्मद को एनकाउंटर में ढेर कर दिया था। वहीं आपको बता दें, इसके 2 दिन ही बाद यानी 15 अप्रैल को देर रात प्रयागराज के काल्विन हॉस्पिटल के बाहर अतीक और उसके भाई अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस घेरे में इस दोहरे हत्याकांड को अरुण मौर्य, सनी और लवलेश तिवारी ने अंजाम दिया। तीनों पत्रकार बनकर पुलिस के काफिले के नजदीक पहुंचे और जैसे ही अतीक और उसके भाई अशरफ ने मीडिया से बात करना शुरू किया, तीनों ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। इस दौरान करीब 18 राउंड गोलियां चली, जिनमें से 8 गोली atiqueahmed को लगी। दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।